Hello everyone, welcome back to my channel. हम लेडीज़ का most of the time kitchen में ही स्पेंड होता है क्योंकि सुबह का नाश्ता बनाना, दोपहर का लंच बनाना और रात का डिनर बनाना, ये सब किचन में ही करना होता है। तो हमें किचन इस तरह से डिज़ाइन करनी चाहिए कि सारा दिन हम खुशी से अपने किचन में टाइम स्पेंड कर सकें और ये काफ़ी स्पेशियस भी होनी चाहिए। और कलर जब भी हम चूज़ करें तो हमेशा लाइट कलर चूज़ करें, इससे किचन में का, काफ़ी रोशनी रहती है। फ्रेंड्स, मेरी किचन काफ़ी बड़ी है और इसमें डाइनिंग एरिया भी इसी के अंदर ही इंक्लूड है और साइड में एक वेट एरिया दिया हुआ है या यूटिलिटी एरिया बोल सकते हैं या हम किचन स्टोर भी इसको बोल सकते हैं। तो ये सामने से मेरी किचन का एक लुक आप देख लीजिए। किचन के अंदर एंटर करते ही लेफ़्ट साइड पे मेरा माइक्रोवेव पड़ा हुआ है और साथ में कैसरोल है और दीवार पे एक की होल्डर है। माइक्रोवेव के ऊपर मैंने एक कैलेंडर रखा हुआ है और साथ में कंटेनर है जिसमें पीनट, पास्ता, गुड़ वगैरह ये सब कुछ मैंने अरेंज करके रखा हुआ है एक ट्रे के अंदर, ताकि ये सारा सामान इधर उधर फैले ना, एक जगह पर ऑर्गेनाइज रहे। तो माइक्रोवेव के साथ ही है एक ट्रे पड़ी है छोटी सी, उसके अंदर मैंने वाटर बॉटल रखी हुई हैं। और जो किचन की विंडो है उसमें से मेरे पोर्च एरिया का व्यू बहुत अच्छा नज़र आता है क्योंकि बाहर प्लांट्स पड़े हैं तो वो अंदर भी दिखते हैं तो काफ़ी अच्छे लगते हैं, ग्रीनरी ऐड हो जाती है। तो साइड में एक बास्केट पड़ी है जिसके अंदर हमेशा फ्रूट पड़ा रहता है, सीजनल फ्रूट। और ये सामने जो कॉर्नर है इसमें रोज़ कुकिंग में यूज़ होने वाले इसेंशियल रैंडम आइटम्स हैं। तो इसी से अगर हम साइड में जाते हैं तो साइड में है ये सेंटर में मेरा गैस स्टोव है जो कि ग्लास का है, थ्री बर्नर वाला। तो गैस के बिल्कुल ऊपर चिमनी लगवा रखी है हमने। तो चिमनी की दोनों साइड में क्रॉकरी यूनिट है, पर इसमें मैं बहुत कम क्रॉकरी रखती हूँ क्योंकि जब भी हम कुकिंग करते हैं तो काफ़ी धुआँ ऊपर की तरफ जाता है और सारी क्रॉकरी चिपचिपी सी हो जाती है, इसलिए मैंने बहुत कम क्रॉकरी ऊपर रखी हुई है। तो इधर जो राइट साइड की शेल्फ़ है उसके ऊपर मैंने ये एक काट रखी है जिसके ऊपर शुगर और टी के कंटेनर हैं और साइड में च्यवनप्राश का एक डिब्बा है। तो चलिए फ्रेंड, पहले मैं आपको नीचे वाले कैबिनेट्स दिखा देती हूँ कि मैंने क्या-क्या यहाँ पे अरेंज किया है। तो ये सबसे फर्स्ट वाला जो है सबसे स्लीक, इसके अंदर मैंने घी और ऑयल के डिब्बे रखे हुए हैं और नीचे जो लंबी बॉटल्स हैं वो मैंने नीचे अरेंज करके रखी हुई हैं। और इसके साथ वाला जो कैबिनेट है उसके अंदर सारे पतीले और प्रेशर कुकर वगैरह हैं, सॉस पैन हैं, ये सारा, और कुछ ट्रेज़ हैं जो कि मैंने साइड में लगा कर रखी हुई हैं। और ये है बड़े वाला कैबिनेट, जिसके अंदर आटे का ड्रम पड़ा हुआ है। काफ़ी बड़ा ड्रम है जिसमें 20 किलो के करीब आटा आ जाता है और साथ में परात है। और ये है कटलरी सेक्शन, जिसके अंदर मेरी सारी कटलरी रेगुलर यूज़ होने वाली पड़ी है। और नीचे जो कैबिनेट है, ड्रॉअर है, उसके अंदर सारे बॉक्सेस पड़े हैं स्टील के, प्लास्टिक के, जो भी हैं सारे रैंडम आइटम्स यहीं पे रखी हैं। और यहाँ पे हैं कुछ मसाले और देसी घी का एक डिब्बा है वो यहाँ पर पड़ा है। और साथ में मैंने नैपकिन रखे हुए हैं। और जो नीचे वाला ड्रॉअर है उसके अंदर मैं जो ग्रॉसरी आइटम्स अभी पैकेट खुले नहीं हैं, अनयूज्ड हैं, वो यहाँ पड़े हैं। तो इसके साइड वाला जो सेक्शन है उसके अंदर मैं चीनी वगैरह रखती हूँ या ऑयल की जो केन आते हैं वो हैं। पीछे भी कुछ खड़े मसाले हैं जो कि बल्क में लेके आते हैं हम, वो सारे पीछे पड़े हैं। तो ये कॉर्नर वाला एक सेक्शन है जिसके अंदर रोटेटिंग बास्केट लगी हुई है और इसके अंदर एक्स्ट्रा क्रॉकरी या जो हम कभी भी यूज़ नहीं करते, बहुत लेस यूज़ होती है आइटम्स, वो यहाँ पड़ी हैं। तो ये जो बास्केट है ये रोटेट हो जाती है जिससे कि सामान लेना काफ़ी इजी रहता है। जैसे यहाँ पे इडली स्टैंड पड़ा है, बहुत रेयर बनती हैं इडली हमारे घर में। तो इस तरह की जो कम यूज़ होने वाली आइटम्स हैं वो हम यहाँ पे रख सकते हैं। तो इसके बाद जो नेक्स्ट सेक्शन है उसके अंदर चावल स्टोर करके रखे हुए हैं और कुछ खाली बास्केट्स हैं और पीछे एक हैंडी जूसर है जिस जिसको मैंने कवर करके रखा हुआ है वाइट कपड़े के साथ। और इस साइड पे कुछ बच्चों के खाने की आइटम्स हैं, कुछ नमकीन हैं, बिस्किट हैं, रस हैं या नीचे कढ़ाई कढ़ाइयाँ वगैरह पड़ी हैं। टिफ़िन है एक स्टील का जो कि नहीं यूज़ होता। तो इस तरह मैंने सारा कुछ अरेंज करके रखा है, जो भी हमें ज़रूरत होती है जिस भी चीज़ की वो ईज़िली हमें सामने से दिख जाती है। और ये जो आप कैबिनेट देख रहे हो इसमें किचन से रिलेटेड कोई सामान नहीं है और इसका टूर मैं अभी आपके साथ शेयर नहीं करूँगी। ये जो दोनों कैबिनेट हैं ये अंदर से एक ही है, बस बाहर से इन दो दिखती हैं, अंदर से ये एक ही बड़ी सी कैबिनेट है। तो ये एक सामने से लुक देख लीजिए। तो अब मैं दिखाती हूँ जो शेल्फ़ के ऊपर वाले जो कैबिनेट्स हैं उनके अंदर मैंने क्या रखा है। तो ये जो बिल्कुल कोने में है इसके अंदर जो ऊपर अनयूज्ड प्लास्टिक के बॉक्सेस हैं, कंटेनर हैं, वो रखे हैं। नीचे ग्लास हैं जो कि बिल्कुल नए पड़े हैं स्टील के और साथ में मसालादानी है, नमक का एक डिब्बा है। यहाँ पे सारे ड्राई फ्रूट्स और तिल का तेल है जो कि मंदिर के लिए हम यूज़ करते हैं, वो यहाँ रखा हुआ है और ऊपर बच्चों की टॉफ़ीज़ वगैरह हैं।
और ये जो मैंने आपको बताया था कि मेरी क्रॉकरी यूनिट है, पर मैंने बहुत ही कम क्रॉकरी यहाँ पर रखी हुई है। सिर्फ रोज़ यूज़ होने वाली आइटम्स हैं, जैसे बच्चों के कप हैं और टिफ़िन बॉक्सेस हैं, कुछ माइक्रोवेव सेफ़ कंटेनर्स हैं जो कि रेगुलर बेसिस पे हम यूज़ करते हैं, वो सारी आइटम्स मैंने यहाँ पे रखी हुई है। और बाकी जो क्रॉकरी है वो मैंने अलग अंदर किसी अलमीरा में अरेंज करी हुई है, जब भी ज़रूरत पड़ती है वहीं से हम ले लेते हैं। तो ये वाली जो क्रॉकरी यूनिट है इसके अंदर भी ऐसे ही है, ऊपर वाली साइड माइक्रोवेव का कुछ सामान पड़ा है, कुछ कैसरोल हैं, कंटेनर्स हैं ड्राई फ्रूट वाले, और नीचे भी ऐसे कुछ ग्लास रखे हुए हैं या कंटेनर हैं सूजी वगैरह। तो इस तरह की आइटम्स मैंने यहाँ रखी हैं। और ये वाली जो कैबिनेट है इसके अंदर जैसे इलायची वगैरह, कॉफ़ी, इनो, इस तरह की आइटम्स मैंने ग्लास जार में डाल के रखी हुई हैं। और ये जो ग्लास जार हैं ये काफ़ी छोटे छोटे हैं, अगर हम पीछे ऐसे ही रख देते हैं तो ये विजिबल नहीं होते। तो इनको हाइट देने के लिए मैंने जो बच्चों की बॉटल्स आती हैं, स्कूल की बॉटल, उनके जो बॉक्सेस आते हैं वो मैंने हाइट देने के लिए यूज़ करे हैं, इससे कि ये छोटी बॉटल्स भी अच्छे तरह से नज़र आ जाती हैं। और ऊपर सारे कप्स रखे हुए हैं मैंने अरेंज करके। तो ये जो लास्ट वाला सेक्शन है, लास्ट कैबिनेट है, इसके अंदर मेरा मिक्सर ग्राइंडर है और ऊपर एक्स्ट्रा सामान है। तो चलिए अब मैं लेके चलती हूँ अपने यूटिलिटी एरिया में, और यूटिलिटी एरिया आपको दूर से दिखा देती हूँ कि कैसे हम अंदर एंटर करते हैं। तो किचन में एंटर करते ही सामने की तरफ जब हम जाते हैं तो जब हम राइट साइड पे टर्न करते हैं तो आ जाता है हमारा यूटिलिटी एरिया। और यहाँ पर बर्तन वगैरह क्लीन करते हैं और जो बर्तन हम वॉश करते हैं उसके बाद ये जो सामने यूटेंसिल स्टैंड है इसके ऊपर मैं हैंग कर देती हूँ। और ऊपर जो आप कंटेनर देख रहे हैं वो सारी ग्रॉसरी है जो कि मैं यहाँ पर ओपन में ही रखती हूँ, किचन के अंदर नहीं रखती, इसी यूटिलिटी एरिया में रखती हूँ। और यहाँ पे मेरा आरओ है,
ऊपर गीज़र भी लगा है सर्दियों में गर्म पानी के लिए।
सामने एक स्टील की शेल्फ़ लगा रखी है जिसके ऊपर दो कप्स पड़े रहते हैं, जो कि जैसे मैं और मेरी मदर इन लॉ घर पे होते हैं तो इन्हीं कप्स में हम चाय पीते हैं। तो इस कॉर्नर में हमने वुडन शेल्फ़ लगवा के रखी है जिसके ऊपर एक चॉपर है, एक ब्लेंडर।
तो इस तरह एक सेपरेट यूटिलिटी एरिया होने का ये फ़ायदा रहता है कि किचन में बिल्कुल भी सामान फैला हुआ नज़र नहीं आता। जो भी हम बर्तन वॉश करने वाले होते हैं यहाँ पर रख देते हैं और किचन हमारी बिल्कुल नीट एंड क्लीन नज़र आती है। तो इस एरिया से जब हम बाहर की तरफ जाते हैं तो जो दरवाज़ा है उसके ऊपर ये एक छोटा सा फ़ैन लगवा रखा है, क्योंकि गर्मियों में यहाँ काफ़ी ज़्यादा गर्मी लगती है तो फ़ैन होना काफ़ी ज़रूरी है इस तरह के एरिया में। तो अब हम यूटिलिटी एरिया से बाहर की तरफ आ रहे हैं और साइड में लेफ़्ट साइड पे मैंने अपनी फ्रिज रखी हुई है और फ्रिज के ऊपर एक साइकिल है।
और सामने से आप देख सकते हैं पूरा लुक यूटिलिटी एरिया का और फ्रिज का। और मेरी किचन एक ऐसे परफेक्ट प्लेस पे बनी हुई है जहाँ पे अगर मैं किचन में काम कर रही हूँ, कुकिंग कर रही हूँ या यूटेंसिल साफ़ कर रही हूँ यूटिलिटी एरिया में, वहाँ से भी मुझे गेट का पूरा ध्यान रहता है कि बाहर कौन आया है और कौन जा रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है अगर हम घर पर अकेले हों तो। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जो मेरा डाइनिंग स्पेस है वो मेरी किचन के साथ ही अटैच्ड है। तो यहाँ पर मेरा डाइनिंग टेबल है और डाइनिंग टेबल का भी जो पूरा वीडियो है, इसकी जो भी मैंने प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, जो कवर्स हैं या रनर है, जो कुछ भी मैंने टेबल पे यूज़ किया है उसका पूरा वीडियो मेरे चैनल पर है। दो वीडियोज़ हैं, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं अगर आपको कुछ भी अच्छा लग रहा है तो। लिंक मैंने दे रखे हैं, वहीं से आप जाके परचेज़ कर सकते हैं। रेगुलर बेसिस पे मैं अपने डाइनिंग एरिया को काफ़ी ज़्यादा सिंपल रखती हूँ, क्लटर फ्री रखती हूँ। बस यहाँ पर कुछ डाइनिंग एसेंशियल्स हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं। तो यहीं पर कर रही हूँ मैं अपने वीडियो का एंड। वीडियो अगर ज़रा सा भी आपको हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को आप लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ मेरे वीडियोस को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और मेरे दूसरे ऑर्गेनाइजेशन वीडियोस भी ज़रूर देखें। Thanks for watching.